हमें इस DEBATE में ज्वाइन कर चुके हैं। भाई वीरेंद्र जी, आज मैं रिपोर्ट्स देख रहा था, आपने सीएचसी और पीएचसी से बड़ी रिपोर्ट्स जिले जिलों से मंगवाई हैं। तो एक तो शुक्रिया आपका कि आप इतना जागरूकता लोगों के बीच स्वास्थ्य मामलों के ग्रामीण क्षेत्र में आप और आपके रिपोर्टर्स पहुंचा रहे हैं। और मैं जानना चाहता हूं कि कैसे हालात हैं पीएचसी और सीएचसी से, क्या वो नशेड़ियों का अड्डा हो गया है, बिल्डिंगें ध्वस्त पड़ी हैं, क्या ये बात सही है?
बिल्कुल, देखिए गांव में जो स्वास्थ्य व्यवस्था थी उसमें कहीं भूसा भरा हुआ है, कहीं तबेला है, कहीं जंगल उगा हुआ है, कहीं डॉक्टर सालों से नहीं आए हैं। तमाम सारी सच्चाइयां निकल निकल के सामने आ रही हैं।
हम्म।
अब आप प्राइमरी हेल्थ सेंटर का नाम लेते हैं, करोड़ों अरबों रुपया फूंकती है सरकार इन पर, लेकिन जब वो दुरुस्ती नहीं है तो ऐसे सेंटरों से किसको लाभ हो रहा है, क्या फायदा हो रहा है, सरकार का पैसा कितना बर्बाद हो रहा है।
हम्म।
और UTTAR PRADESH तो वैसे भी बड़ा प्रदेश है, इनको अपने बहुमत पर बहुत नाज है कि हम 325 सीटें जीते हैं, हिंदुस्तान का सबसे बड़े प्रदेश में हमारी सरकार है, और कितने मर रहे हैं उस पर इनको जो है बोलना नहीं है।
हम्म।
वो खाली मीठा मीठा गप करेंगे ये, जो इनको फायदा पहुंचाए। आप ये बताइए कि BJP 45% वोट पाकर अगर सत्ता में आई थी और 9% लोगों को ही इंजेक्शन लगा पाई है वैक्सीनेशन का, तो अपने देवतुल्य कार्यकर्ताओं के साथ भी अन्याय कर रही है।
नहीं, ये डेटा है मेरे पास और मैं प्रामाणिकता के साथ कह रहा हूँ, पूरे देश में सबसे कम टीका अगर कहीं है तो ये UTTAR PRADESH के भीतर है, सिर्फ नौ परसेंट, नाइन परसेंट।
देखिए UTTAR PRADESH में जो तबाही आई पूरे हिंदुस्तान ने, दुनिया ने भी देखा और जाना है इसको, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं, सोशल मीडिया इतना तेज है। लेकिन अब ये पता नहीं कैसे कहते हैं कि साहब हमने बड़ा काम किया, आग लगने बुझने के बाद ये पानी लेकर आए और कहते हैं कि हमारी सच्चाई ना बताओ। लोग सड़कों पर मर गए इलाज के भाव में, अस्पताल में बेड नहीं मिला, ऑक्सीजन नहीं मिला, हाई कोर्ट के जस्टिस की मौत हुई, तमाम उसके आलोचना हुई, जांच चल रही है। किस मुंह से सरकार ने व्यवस्था दुरुस्त की? आज 2 तारीख को मतगणना ग्राम पंचायतों की हुई थी, 24 दिन हो गए। अब गांव में तो मातम पसरा है, जिन काफी लोग मर गए, अब रोज कितना मरे, क्या 2-3 साल लोग मरते रहेंगे? भाई स्वाभाविक है कि कमी आएगी। हम लोगों ने लॉकडाउन का पालन किया, प्रदेश की जनता ने, कमी आई है। भाई उड़न खटोला चल रहा है, पता नहीं किसको, जिनके किसी के पिता मर गए, किसी की माँ मर गई, किसी के यहाँ दोनों मर गए, तो जिनके यहाँ मरे उनके यहाँ क्या मदद पहुंची ये भी तो बताए सरकार कि भाई उनके यहाँ खाने नहीं है, या उनके बच्चों को संविदा कोनो नौकरी दिला दे, या उनके परिवार को कोई आर्थिक मदद ही कर दे। अभी तक सरकार ने कोई ऐलान नहीं किया।
ये सब बातें लोगों को कचोटती हैं। अब भाई उनकी पूरी जिंदगी अंधेरी हो गई। अब उनके लिए न बाप का साया है कि जो उनको उनके जीवन को रोशनी दिखाए, न घर में माँ है कि जिसके आंचल में वो छुप के रो सके। बहुत सारी ऐसी स्थितियां हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, रोते हैं अपने माँ बाप के लिए, उनके आंसू पोंछने वाला कोई नहीं है। इसी लखनऊ में, प्रदेश के विभिन्न जिलों में चीजें आती हैं।
हम्म।
लेकिन एक चीज कहूंगा कि ठीक है, सरकारें तो आती जाती रहेंगी। हमने ये महामारी मुंह पर मास्क ना लगाने की वजह से झेली, लेकिन लोग याद रखें कि आने वाली पीढ़ियां भी भुगतेंगी अगर आज हमने मुंह पर ताला लगा रखा। आज खुल के बोलना पड़ेगा, वरना आने वाली पीढ़ियों के लिए बड़ा नुकसान होगा। हर चीज को सरकार के दबाव में या सरकार के पक्ष में नहीं बोला जा सकता। सरकार भी कोई नहीं चाहती कि हमारे नागरिक मारे जाएं, लेकिन जब सिस्टम दुरुस्त नहीं होगा तो रामनामी भी खींच ली जाएगी शमशान से आकर, और आप मुर्दे भी नंगे घूमेंगे। अब तो यही दिख रहा है। अच्छा, ये वैक्सीनेशन का हाल आप जान लो। आज पंजाब की सरकार को अमेरिका की मॉडर्ना कंपनी ने मना कर दिया कि भाई हम तुमको नहीं देंगे वैक्सीन, हम तुम्हें नहीं जानते, हम खाली केंद्र सरकार को जानते हैं और उन्हीं के साथ हमारा व्यवहार है। तो अब एक राज्य को तो मनाही हो गई। अब चाहे आप ग्लोबल टेंडर करें, चाहे आप अमेरिका, चीन, जापान कहीं मांगें, जब वो आपको देने के तैयार हैं, वो कह रहे भारत की सरकार आए वो बात करे तो वो सामान ले। तो अब तो ये देखिए तमाम सारी बातें आ रही हैं। और महत्वपूर्ण बात यह है कि जहां पर कोई नहीं पहुंचता है, कहते हैं कि जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि।
जी। कवि मतलब आपका पत्रकार।
पत्रकार भी उसी में से है।
हम्म।
देखिए, इस देश में जब जब संकट आता है तब तब कवि, साहित्यकार, पत्रकार, इन सबको, व्यंग्यकार, इन सबको बोलना पड़ेगा, इन सबको चीजें लानी पड़ेंगी सामने, क्योंकि तंत्र में हो सकता है तभी उसके बाद वो तंत्र हिले चले, क्योंकि वो अपने आकाओं को, सरकारों के आंख पे पट्टी बांध देता है और हर चीज को वो निगेटिव दृष्टिकोण से दिखाता है।
जी। हम्म।
UTTAR PRADESH में BJP की सरकार जितने गाल बजा रही है उतना जनता को कोई राहत नहीं है। इनके विधायक, मंत्री, विधायक कितने मर गए, मंत्री मर गए, इनके कार्यकर्ता चिल्लाते रह गए, ऑक्सीजन नहीं मिला। ये किस मुंह से बात करते हैं? अब ये जोड़ तोड़ में लगे हैं कि ब्लॉक प्रमुखी जीतो, जिला पंचायत अध्यक्ष जीतो। भारतीय जनता पार्टी ने जो बड़े बड़े वादे किए थे UTTAR PRADESH की जनता से, उसमें वो असफल हो गई। पारदर्शी व्यवस्था की बात करते हैं। चलिए
जी वीरेंद्र जी,
चार लाइनें कहूंगा। जो लोग चांद सूरज सब पर कदम रख रहे थे, प्लाट दे रहे थे, आज वो सब लोग सुने।
कि चांद जिनके कदमों में सूरज खिलौना हो गया, मगर इस दौर में उनका कद बौना हो गया। और शहर के दंगों में जब मुफलिसों के घर जले तो कोठियों के लान का मंजर सिलौना हो गया। और यूं तो अदम के बदन पर भी था पत्तों का लिबास, लेकिन बालू क्या उड़ी कि मौसम घिनौना हो गया।